Good afternoon everyone, hi, I am Nitin Singh. Well guys, पिछले वीडियो में मैंने प्री का बताया था कि आईबीपीएस की जो भी exam होती है, चाहे वो क्लर्क हो, आरआरबी हो, इवन एसबीआई जैसी exam को भी टारगेट करने के लिए मैंने प्री के बारे में पूरा बताया था। बट बहुत लोग बोल रहे थे कि भाई मेंस के लिए कैसे प्रिपरेशन करी जाए, स्पेशली फॉर Maths, क्योंकि बहुत लोग अभी इस साल ऐसे थे जिन लोगों का Maths का सेक्शनल क्वालिफाई नहीं हुआ, हो गया तो उन लोगों का Maths में, क्योंकि पेपर इस साल का Maths का थोड़ा डिसेंट था तो थोड़ा स्कोरिंग हो सकता था, बहुत लोगों का ओवरऑल स्कोर रह गया। तो कहीं ना कहीं बहुत लोगों के माइंड में होता है कि Maths की मेंस की प्रिपरेशन कैसे करी जाए। एंड गाइस, मैंने पिछले 2 साल से प्रिपरेशन कर रहा था, जिसमें मैंने 13 exam दिए थे, टोटल 13 exam दिए थे, जिसमें से मैं एक exam का प्री तक क्वालिफाई नहीं कर पाता, वो थी एसबीआई पीओ। उसके अलावा मैंने 12 प्री क्वालिफाई किए, 11 मेंस में मैं फेल हुआ, 11 मेंस में मैं फेल हुआ और 12th mains में आईबीपीएस क्लर्क को क्वालिफाई किया हूं और आज बैंक ऑफ इंडिया में सिलेक्टेड हूं। तो गाइस, मेरे पास वो एक्सपीरियंस है जहां मैं फेल हुआ हूं। बहुत लोग ऐसे होते हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्वालिफाई कर लेते, बट मैंने 12 बार 11 बार फेल हुआ, तो कहीं ना कहीं मैंने अपनी चीजों को सीखा हो, कहां फेल हो रहा हूं उस स्पॉट को मैं हमेशा इंप्रूव करता गया हूं। और आज की डेट में मैं जब exam दिया तो कहीं ना कहीं जो मेरा स्कोर था Maths में वो 26 था। तो गाइस, इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा कि कैसे पढ़ना, कहां से पढ़ना, कौन सी जगह से प्रैक्टिस करना और फिर कौन सा मॉक देना, ताकि आप अगर जीरो लेवल पे भी हो मेंस में तो आप एक अच्छे लेवल पे जा सकते हो। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, चैनल पे नए होगे तो सब्सक्राइब करना, वीडियो अच्छी लगे, जेन्युइन लगे तो लाइक और शेयर करना और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना nitinkanirkshan। बाकी इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो नितिन सिंह 141294 पे। सबसे पहली बात गाइस, यदि आपने प्री वीडियो नहीं देखी होगी तो प्री वीडियो देख लेना, उसको अपलोड कर चुका हूं। और I will suggest जिसने स्टार्ट नहीं किया होगा प्रिपरेशन, वो प्रिपरेशन स्टार्ट करें। सबसे पहले जाके एक मॉक टेस्ट दो। मैं मॉक टेस्ट के दो ही प्लेटफॉर्म रेफर करता हूं, या तो प्रैक्टिस मॉक या भैया ऑलिव बोर्ड। प्रैक्टिस मॉक की शायद मॉक अपडेट होने की है 2021 की, मगर ऑलिव बोर्ड की हो चुकी है, तो पहले जाओ जाके देखो कितना स्कोर बन रहा है, कहां पे स्टैंड कर रहे हो। और ये बिगनर्स और जो अभी से बहुत टाइम से प्रिपेयर कर रहे हैं उन सभी के लिए है। लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन कॉलम में, वहां से जाके मॉक को जरूर अटेम्प्ट करना। अब यदि मैं बात करूं mains level, guys mains level के लिए ना 4 प्रोसीजर होते हैं। लाइक सबसे पहले तो ये कि आपको पता होना चाहिए अपार्ट फ्रॉम अरिथमेटिक कौन से कौन से टॉपिक होते हैं, उसके बाद कहां से हम इसको सीख सकते हैं, क्योंकि सीखना ही इंपॉर्टेंट है, कहां से सीख सकते हैं फ्री सोर्सेस से, वो इंपॉर्टेंट है। सेकेंड चीज, हमने सीख लिया, अब प्रैक्टिस कहां से करना वो, और जब हमने सीख भी लिया, प्रैक्टिस भी कर लिया, अब अपने आप को जज कैसे करें, तो मॉक कहां से देना, कौन सी मॉक देना, फ्री वाली मॉक, पेड वाली मॉक, सब ये सारी चीजें होती है एक मेंस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। सबसे पहले टॉपिक डिसाइड करो, टॉपिक कौन से है। गाइस जैसे कि मैंने जितना दिया हो, SBI clerk भी दिया हो, RRB clerk भी दिया हो, IBPS clerk भी दिया हो, तो जो मुझे क्लरिकल लेवल में दिखे तो कम से कम 4 डेटा इंटरप्रिटेशन के सेट आते हैं, जिसमें 1 से 2 केसलेट DI होते हैं। इस बार भी IBPS clerk में 2 केसलेट DI थे और 2 नॉर्मल वाले कैलकुलेटिव DI थे, इंटेंस कैलकुलेटिव क्वेश्चन थे वो। तो ये हो गया डेटा इंटरप्रिटेशन। इसके अलावा आता है आपका डेटा सफिशिएंसी के क्वेश्चन, वो कहीं ना कहीं आपके अरिथमेटिक पे होते हैं, मगर वो इतने हार्ड नहीं होते, basic level के होते हैं। यदि आपको पता है थोड़ा बहुत basic तो आप कर सकते हो। उसके अलावा 5 से 6 क्वेश्चन आते हैं नंबर सीरीज, नहीं तो अप्रॉक्स या सिंप्लीफिकेशन के। उसके अलावा आपके 5 से 6 क्वेश्चन होते हैं क्वांटिटी 1, क्वांटिटी 2 वाले। ये भी क्वेश्चन कभी कभार तो 1-2 क्वाड्रेटिक मिल जाएंगे या आपको अरिथमेटिक यहां पे देखने मिलता है। अब ये हो गया कौन से कौन से टॉपिक थे। अब भैया इसके पढ़ना कहां से, हर कोई पेड कोर्स अफोर्ड नहीं करता है, तो मैं फ्री कोर्स बताऊंगा यूट्यूब वाला। यूट्यूब में मेरे को जो लगता है सबसे अच्छे हैं, मैंने पढ़ा है, 3 लोग लगे मुझे। एक तो examcentric के सुमित सर, दूसरे amar sir और तीसरे स्टडीफाइड के ashish Arora सर। इन तीनों को आप देखो, इन तीनों के पुराने पुराने वीडियोस जो यूट्यूब पे है, इवन सुमित सर के अड्डा पे भी शायद होंगे, तो वहां से भी उनके देखना, इनके पुराने वीडियोस को रेफर करो, वहां से पढ़ो। डेटा इंटरप्रिटेशन के मेंस वाले भी DI amar sir करवाते हैं, एंड इवन जो आशीष सर है इनके डेटा इंटरप्रिटेशन के अनअकैडमी के स्पेशल प्लेटफॉर्म पे, स्पेशल प्लेटफॉर्म प्लस इनके यूट्यूब चैनल, यहां पे आपको मेंस वाले DI का कंटेंट जरूर मिलेगा और बहुत अच्छे लेवल का कंटेंट है। Similarly DS, quadratic, simplification, number series and even quantity 1, quantity 2, इन सभी को आप इन तीन में से किसी भी एक प्लेटफॉर्म पे जाके देख के अपना अच्छा कर सकते हो। मैं ये सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप कभी इसका देख रहे, कभी उसका देख रहे, कभी तीसरे का देख रहे। एक का देखो, नहीं समझा तो फिर इसको छोड़ दो, फिर कभी उसका वापस जाओ मत। तो ऐसे ये 3 सोर्स है, मैं 3 सोर्स ही रेफर कर रहा हूं। इसके बाद आपने जब ये चीज सीख ली, अब कितने कितने क्वेश्चन प्रैक्टिस करने चाहिए। लाइक यदि आप बिगनर हो तो कम से कम आपने 1 से 2 mains level के DI करने चाहिए। यदि आप ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे हो काफी टाइम से तो कम से कम 3 से 4 mains level के DI के सेट सॉल्व करने चाहिए। इसके अलावा DS के कम से कम आपको बिगनर को 10 से 15 क्वेश्चन, और जो पुराने हैं उनको कम से कम 15 से 25 question. Same with quantity 1, quantity 2, same with approximation number series में कम से कम नंबर सीरीज के रॉन्ग नंबर सीरीज को ज्यादा मैं वो कर रहा हूं क्योंकि वहां से क्वेश्चन पूछने के काफी हाई होते हैं। तो रॉन्ग नंबर सीरीज में आप कम से कम 15 से 25 क्वेश्चन करोगे। सिंप्लीफिकेशन के ऑलरेडी आप कर चुके हो तो इतनी जरूरत पड़ेगी नहीं। अब अरिथमेटिक के अंदर कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है जो कि आपको डीआई में भी हेल्प करेगी, तो वो है percentages, ratio, proportion, alligation, mixture और एक अपना एवरेज का। ये चार टॉपिक के परसेंटेज के अरिथमेटिक में भी क्वेश्चन आएंगे, डीएस में भी आएंगे एंड इवन डीआई में भी आएंगे। तो ये चार टॉपिक अगर कर लेते हो तो आपका ऑलमोस्ट पूरा Maths आपके हाथ में आ चुका होता है। अब प्रैक्टिस कहां से करना? फॉर प्रैक्टिस जो मैंने बताया कि इतने इतने सेट सॉल्व करने, इसके लिए आप गाइडली का जो कंटेंट है आप उसको देख सकते हो। बेसिकली उसमें 40,000 से ज्यादा क्वेश्चन है, Maths, इंग्लिश, जीके और इवन रीजनिंग के रेगुलर बेसिस पे आपको मेंस के क्वेश्चन मिलेंगे रोज के। प्लस इसके जो लैंग्वेज है वो बायलैंग्वेज है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में है। इसके अलावा कैसा होता है, कोई क्वेश्चन में आप अटक गए तो उसका वीडियो सोल्यूशन भी है, आप देख सकते हो कहां पे आप अटके हो। तो मैंने जो बोला प्रैक्टिस करनी है, यहां से प्रैक्टिस कर सकते हो, एक बढ़िया स्ट्रॉन्ग आपका Maths बन जाएगा। इसका जो लिंक है कोर्स का वो डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन कॉलम में, वहां से जाके आप देख सकते हो। अब ये सब तो आपने कर लिया, अब मॉक टेस्ट कहां पे लगाना? सबसे पहले आपके पास जो भी प्लेटफॉर्म होगा आप वो यूज करो। मैंने सजेस्ट दो ही किया हो, या तो ऑलिव बोर्ड या प्रैक्टिस मॉक। इनमें आपको मेंस वाली सेक्शनल टेस्ट जरूर मिलेगी Maths की। तो सबसे पहले यदि आपने पूरा मैंने जो बताया प्रैक्टिस किया है तो इसके बाद सेक्शनल टेस्ट पहले दोगे Maths की। Maths की आप कम से कम 2 से 3 सेट, 4 क्वेश्चन, जितनी भी उनकी टेस्ट होगी पहले वो टेस्ट खत्म करो, उसके बाद जाके आप mains level की डीआई के अंदर Maths सॉल्व करोगे। यदि वीडियो अच्छी लगी होगी, यदि लगा होगा कि अच्छे से हर चीज बताया हो, सिस्टमैटिक तरीके से बताया हो कि कैसे कैसे करना चाहिए, तो जरूर लाइक करना। जेन्युइन लगी हो जरूर लाइक करना। और आपको आने वाले टाइम में और कौन सी वीडियो चाहिए, किस पे चाहिए, वो भी आप कमेंट डाउन कर सकते हो। एंड यदि टेलीग्राम पे फॉलो नहीं किया होगा तो वहां फॉलो कर लेना, nitinkanirkshan चैनल है। इंस्टाग्राम पे फॉलो करना nitinkumarsingh141294 पे। और यदि नए हो तो जरूर सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, राम राम।